इंसानी दिमाग, प्रकृती द्वारब मनाई गई दुनिया की सबसे जड़िल और तेज मची ये ही वो अंग है जो इंसानों को जानवरों से अलग करता है पर क्या आप ये जानते हैं कि दिमागे खुद के कुछ डरावने रहसे हैं? आईए जाने क्या? आप देख रहे हैं फैक्ट जिनी नमबर एक आपकी दिमाग के सेल कैनिबल यानि की नर्भुक्षी होते हैं आपका दिमाग शरीर की करीब 20-25 प्रतिशत उर्जा इस्तिमाल करता हैं और सदेव भूका रहता है अगर आपका पिट भरा ना हो और शरीर में परियापत उर्जा ना बन रही हो तो दिमाग उर्जा के लिए अपने ही अंदर के सेल्स तो खाने लगता है ज्यादा सुने से आपका दिमाग पागल हो सकता है ज्यादा सुने से आपके दिमाग जल्दी बुड़ा होता है क्योंकि सोते वक दिमाग की एक्टिविटीज यानि की गतिविधियां बढ़ जाती है आपने महसुस किया होगा कि ज्यादा सुक रफने से आप नींद और जागे हुई की बीच की स्थितिय में हो जाते हैं जिसे आप आलस कहते हैं नमबर तीन आपका दिमाग कभी भी भ्रह्म पैदा कर सकता है दिमाग के अंदर ऐसे केमिकल्स मौझूद होते हैं जो कि आपको उन चीजों को भी दिखाने और महसुस कराने की शमता रखते हैं जो वहाँ है ही नहीं इन केमिकल्स को इंसान अलग-अलग तरीकी के ड्रग्स लेकर उत्यजित कर सकता है पर कभी कबार ये केमिकल्स खुद ही अक्टिवेट हो जाते हैं जैसे कि कभी कबार नीम से उठने के समय आपको एकदम असली दिखने वाले सपने आदें नमबर चार जो भी आपको आखों से दिख रहा है वो असली दुनिया नहीं है आखों के बर्दे पर पढ़ने वाली रोशनी दो आयमी यानि टू-डाइमेशनल होती है और हम रहते हैं तीन आयमी यानि टू-डाइमेशनल दुनिया में तो दिमाग आखों से मिल रही इन टू-डाइमेशनल पिक्चरों को अंदादे से तीन आयम में बदल देता है और फिर आपको दिखाता है यानि कि जो भी आपको दिख रहा है वो सिर्फ आखों का नहीं पर आपके दिमाग के दोरह पैदा किया गया भ्रहम है दर्द एक शारीव एक चीज नहीं पर दिमाग दोरह पैदा किया गया भ्रहम है इंसानी दिमाग में दर्द भापने वाली कोई शिकाएं नहीं होती तभी तो ब्रेन सर्जरी की टाइम में इंसान ज्यादा तर होश में रहता है दर्द के सिंगनल दिमाग शरीर को तभी भेजता है जब उसे ये लगता है कि आपकी जिनगी को खत्रा है पूरे शरीर में दर्द की भावना भेज सकने के बाब जूद दिमाग खुद अपने आपको दर्द से दूर ही रखता है खत्रा पैदा होने पर इंसान को छोड़ कर दिमाग पहले कुद अप्रा बचाओ करता है कोई मान से कागात पढ़ने पर दिमाग उस वाक्य को ही अपने से मिटा देता है और उस वाक्या के साथ साथ वो सारी यादे भी मिटा देता है जिससे लोगों में कभी गुबार memory loss की घटना हो जाती है गहरी छूट लगने पर दिमाग अपने से जरूरी हिसों को चालू रख कर बाकियों को बंद कर देता है जिससे दिमाग चालू तो रहता है पर इंसान कुमम में चला जाता है हर इंसान के लिए समय की तेजी उसके दिमाग पर नजभर करती है हमारे दिमाग अगर किसी चीज़ पर अपना ध्यान केंद्रित करने लगता है तो फिर उसके लिए समय जैसी वस्तू कोई माने नहीं रखती इसलिए तो आपको अच्छी लगने वाली चीजे करते वक्त आपको लगता है कि थोड़ी देल ही हुई है जबकि घंटे बीच चुके होते हैं और अच्छी ना लगने वाली चीजें मैं ऐसा लगता है कि कितने गंटे हो गए हैं जबकि हुए कुछ मिनट ही होते हैं साथी साथ दिमाग को किसी चीज में मजा ने लगता है तो फिर वो अपना ध्यान कहीं और भटकने नहीं देता इन सब बातों से ये पता चलता है कि किसी का भी दिमाग उसके वश में नहीं है पर हम अपने दिमाग के वश में हैं पर अगर हम किसी तरीके से अपने दिमाग को काबू में पा लें तो दुनिया जी सकते हैं आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथी साथ ऐसे मसेज़ार वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल पर सब्स्क्राइब करना ना भूलें ये एकदम फ्री हैं बिरते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदर